जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने पसंदीदा चैनल Study & Updates में।
इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं CISF Arihant का सेट। तो CISF Arihant के लिए दो सेट दिए गए हैं, तो उन सेट्स पे चलते हैं। जैसा कि आपका यह रहा सीआईएसएफ का Arihant का सेट, और बाकी नीचे दो सेट्स और दिए गए हैं, एक गार्डर का है और एक सीआईएसएफ कांस्टेबल का सेट है। तो हमें क्या करना है, CISF Head Constable का Arihant का सेट। तो उस पेज पे आ गए, उस पेज पे आने के बाद हम उसे हम डाउनलोड करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग सेकंड प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं, तो चलिए सेकंड प्रैक्टिस सेट पे चलते हैं और उसे डाउनलोड करते हैं। और जैसा कि आपका सेकंड प्रैक्टिस सेट रहा, और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका PDF है, और इसे डाउनलोड करने के लिए click here to download करेंगे। जैसे ही click here to download करेंगे, यह गूगल ड्राइव में ओपन होगा और डाउनलोड करने के लिए इसको यहाँ पे प्रेस करेंगे। ये आपसे लोकेशन पूछेगा, अब इसे सेव करते हैं और ये डाउनलोड हो जाएगा। ओके
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चंस जो कि प्रैक्टिस सेट सेकंड से हैं। तो आइए इन प्रश्नों को करते हैं और देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न इसमें दिए गए हैं। तो पहला प्रश्न दिया गया है कि एक संयुक्त परिवार है जिसमें कि निम्नलिखित सदस्य हैं: पिता माता, तीन विवाहित पुत्र, एक अविवाहित पुत्री और विवाहित पुत्रों में से दो के दो दो पुत्रियां हैं तथा एक को पुत्र है। तो प्रश्न में कह रहा है कि कितनी महिला सदस्य है ये आपको बताना है। तो आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। जैसा कि यहाँ पर दिया गया कि माता पिता हैं, उनके तीन विवाहित पुत्र हैं, तो तीन विवाहित पुत्र लीजिए, एक दो तीन, और एक अविवाहित पुत्री और एक पुत्री भी है। ठीक है, अब यहाँ पर माता स्त्रीलिंग हो गई, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार और ये कुल पांच हो गए। अब प्रश्न में कह रहा है कि दो बेटा जिसको दो दो पुत्रियां हैं, मतलब अगर इसके पास दो पुत्रियां हैं तो सिक्स सेवन हो गया, फिर इसके पास दो पुत्रियां हैं तो हो गया एट और नाइन, और इसके पास क्या है, पुत्र है। ओके, तो हम क्या काउंट कर रहे हैं, तो हम स्त्रीलिंग को काउंट कर रहे हैं, जितनी भी लेडीज हैं, महिलाएं हैं, हम उनको काउंट कर रहे हैं। ओके, तो कुल कितने काउंट हुए, तो कुल नाइन काउंट हो गए। इसका मतलब है कि उस घर में नौ महिलाएं हैं। तो यहाँ देखिए आपको फर्स्ट के डी में दिया गया है आपका कि नाइन, ठीक है, तो उत्तर आपका क्या हो जाएगा, तो फर्स्ट का डी उत्तर हो जाएगा। और ये जो प्रश्नों का लेवल है वह सीजीएल लेवल का है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें दिए गए हैं, सेट्स बहुत ही अच्छे हैं, तो इन्हें कीजिए। एवं बाकी सेट्स डाउनलोड करने के लिए आप लोग website पे चलिए जाइए, वहाँ पर सारी सेट्स आपको अवेलेबल करा दी गई है। अब आपको निर्देश दिया जा रहा है कि प्रश्न संख्या दो और तीन में निम्नलिखित को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो जैसा कि हमने कथन पढ़ा, तो आइए इस निर्देश को भी पढ़ लेते हैं। और निर्देश में दिया गया है कि छह बच्चे हैं A B C D E F जो कि फुटबॉल खेल रहे हैं। फिर कहता है कि ए तथा ई भाई हैं, ए और ई भाई हैं, पुरुष हो गई ये। एफ जो है वह ई की बहन है, तो एफ हो गई यहाँ पर फीमेल, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, ये फीमेल हो गई, बाकी यहाँ पर तीन मेल हो चुके हैं। फिर दिया गया आपको सी ए के पिता का इकलौता भाई का बेटा है, सी जो है वह ए के पिता के इकलौते भाई का बेटा है, ये भी मेल है। फिर दिया गया है कि बी तथा डी जो हैं वह सी के पिता की भाई की बेटियां हैं, तो बी और डी फीमेल हो गई, यहाँ पर तीन फीमेल हो गए।
तो आपको सेकंड प्रश्न दिया गया कि सी से एफ का क्या रिश्ता है। तो पहले क्या करते हैं कि आप यहाँ पर रिश्ता सारणी बना लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपको पहले दिया गया था कि ए तथा ई भाई हैं, ए और ई ये आपस में ब्रदरहुड है, इनका भाई हो गए। अब उसके बाद दिया गया है आपको कि एफ जो है वह ई की बहन है। एफ क्या है, सिस्टर हो गई, मतलब यह फीमेल हो गई, टिक कर देते हैं। आगे बढ़िए, फिर दिया गया कि सी ए के पिता का इकलौता भाई का बेटा है। सी जो है वह ए के पिता मतलब चाचा का बेटा हो गया, तो ए और सी क्या हो गए, चाचा के बेटे हो गए। और फिर दिया गया आपको बी तथा डी सी के पिता के भाई की बेटियां हैं। बी और डी ये दोनों क्या हो गए, फीमेल हो गए। तो ये दोनों क्या है कि ये दोनों बेटियां हैं, तो यहाँ पर बी और डी फीमेल हो गई, जो कि बेटियां हैं किसके, तो सी के पिता के भाई की। ओके, फिर आपको प्रश्न पूछ रहा सी से एफ का क्या रिश्ता है, तो यहाँ पर सी और ए के बीच क्या रिश्ता हुआ, चचेरे भाई का क्या हो गया, चचेरे भाई का रिश्ता हो गया। अब ए ई आपस में भाई हैं तो यह भी चचेरा भाई हो गया। ई और एफ आपस में भाई बहन है, तो यहाँ पर रिश्ता क्या हो जाएगा, तो रिश्ता यहाँ पर हो जाएगा चचेरे भाई का। तो आपका सेकंड का उत्तर क्या होगा, तो सेकंड का उत्तर ए हो गया, चचेरा भाई। अब आपको थर्ड कह रहा है कि उपरोक्त फुटबॉल खेलने वाले में से कितने पुरुष खिलाड़ी हैं, आपको ये बताना है। मतलब यहाँ पर काउंट करना है कि कितने मेल हैं कितने फीमेल हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आपने देखा कि भाई का रिश्ता कौन कौन सा है, तो भाई का रिश्ता यहाँ पर ए और ई का है। और एक और भाई है यहाँ पर, जो कि आपके प्रश्न में मेंशन किया गया है कि सी जो है वह ए के पिता के भाई का इकलौता बेटा है। तो यहाँ पर तीन यहाँ पर आपको मेल हो गए, कौन कौन, ए, ई और सी, ए, ई और सी ये मेल हो गए। तो यहाँ पर जो पुरुष खिलाड़ी हैं वह तीन हो गए, तो यहाँ पर उत्तर आपका थ्री का सी हो जाएगा। फोर्थ प्रश्न दिया गया है, यदि एक कूट भाषा में रमन को फाइव लिखा जाता है, प्रशांत को एट लिखा जाता है, तो टिम टिम को क्या लिखा जाएगा। तो आप यहाँ पर काउंट कीजिए, R A M A N, कुल कितने लेटर्स हैं, फाइव लेटर्स, तो फाइव लिख दिए। प्रशांत कुल कितना लेटर है, तो एट लेटर है, तो एट लिख दिए। तो टिम टिम कितना लेटर है, तो टिम टिम कुल सिक्स लेटर है, तो सिक्स लेटर आपको यहाँ पर कहाँ दिया गया, तो ए में दिया गया है, इसलिए फोर्थ का ए उत्तर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न दिया गया कि पांच जिलों में से रामपुर जो है वह छोटा है, किससे, तो श्यामपुर से। तो प्रश्न में क्या रिलेशन दिया गया, तो प्रश्न में रिलेशन दिया गया कि पांच जिलों में से रामपुर छोटा है श्यामपुर से, धर्मपुर बड़ा है हरिपुर से, जयपुर बड़ा है श्यामपुर से, परंतु इतना नहीं जितना हरिपुर। तो सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो आइए प्रश्न के अनुसार चलते हैं। रामपुर जो है वह आपका छोटा है किससे, श्यामपुर से। उसके बाद प्रश्न में आपको कह रहा है कि धर्मपुर बड़ा है, तो धर्मपुर को बड़ा कर दीजिए। धर्मपुर बड़ा किससे है? हरिपुर से, हरिपुर से बड़ा हो गया। और फिर प्रश्न में यहाँ पर कह रहा है कि जयपुर बड़ा है श्यामपुर से, तो जयपुर जो है वह श्यामपुर से बड़ा है, परंतु इतना भी नहीं जितना हरिपुर। इसका मतलब हरिपुर जो है वह जयपुर से बड़ा हो गया। अब आपसे प्रश्न में पूछ रहा था कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो सबसे बड़ा जिला आपका डी मतलब धर्मपुर। तो धर्मपुर यहाँ ढूंढिए, आपको सी में दिया गया है, तो फाइव का सी उत्तर हो जाएगा। अब आपको छठा प्रश्न दिया गया है, यदि 17 मार्च 1980 को सोमवार था तो 12 जुलाई 1980 को कौन सा दिन था, ये आपको बताना है। तो एक चीज़ इसमें ध्यान रखना है कि आपको पहला दिन मेंशन कर दिया गया है तो उन दिन को भी याद रखना है। और यदि सेम ईयर में यदि आपको दिन निकालना हो तो ज़्यादा कुछ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली हम डेट काउंट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आपको 17 मार्च दिया गया है, इसका मतलब है कि मार्च जो है आपका 31 डेज का होता है, उसमें से 17 दिन काउंट कर लिए गए, तो 31 माइनस सत्रह, ओके, तो 14 डेज हो गया। ये आपका आ गया मार्च, तो मार्च में 14 डेज बचे। उसके बाद फिर कितने दिन बच रहे हैं ये आपको काउंट करना है। तो मार्च के बाद फिर क्या होगा, तो मार्च के बाद अप्रैल होगा, तो अप्रैल जो होता है वह 30 दिन का होता है, 30 प्लस कर दीजिए। फिर मई हो गया, मई 31 डेज का होगा। फिर आपका जून हो गया जो कि 30 डेज का होगा। फिर आपका जुलाई हो गया जो कि 31 डेज का होता है, ओके। लेकिन यहाँ पर आपको दे दिया गया है 12 जुलाई, इसका मतलब है कि जो काउंटिंग होगी वह हमारे 12 जुलाई तक ही होगी। तो कुल कितना हो गया, तो कुल आपको यह हो गया 117 डेज। इसका मतलब हो गया कि 17 मार्च से लेकर 12 जुलाई तक कुल 117 दिन होते हैं। इसे याद कर लीजिएगा, मैं इरेज कर रहा हूं। तो अब क्या कीजिए कि 117 में 7 से भाग दे दीजिए। तो भाग देने के बाद आपको कुल 16 आता है, यहाँ पर आपका 7 आ गया, ठीक है, 47, 42 और शेष में आपको 5 बच गया। इसका मतलब 5 दिन शेष रह गया। अब क्या है कि ये जो शेषफल बताई है 5 दिन बच गए। अब इस 5 दिन को कब से काउंट करेंगे, क्योंकि प्रश्न में यहाँ पर सोमवार दिया गया है, तो सोमवार से जो अगला पांचवा दिन होगा वह हमारा होगा 12 जुलाई 1980 का दिन। तो आइए सोमवार के बाद हम पांचवा दिन काउंट करते हैं, कौन सा होगा, तो मंगलवार हो गया, बुधवार हो गया, बृहस्पतिवार हो गया, शुक्रवार हो गया और पांचवा दिन शनिवार हो गया। तो दिन क्या होगा उस दिन, तो उस दिन शनिवार होगा, तो 6 का बी उत्तर हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से इस प्रश्नों को करते हैं, बहुत ही आसान है, तो इन्हें आसानी से कर लिया करें और इनमें कोई भी लीप ईयर की बात नहीं होगी, क्योंकि जो डेट दी गई है वह विद इन ईयर दी गई है। यदि आपसे सिर्फ प्रश्न पूछा होता ऐसा कि 12 जुलाई 1980 को क्या होगा, तो फिर इसमें हम लीप ईयर का कंडीशन ऐड करते। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको सातवां प्रश्न दिया गया कि एक अनुक्रम है और उसमें एक पद लुप्त है, तो जो पद लुप्त है वह पद हमें पता करना है।
तो यहाँ पर जो पद दिए गए हैं तो उसको पता कर लीजिए। तो फोर जो कि टू का स्क्वायर होता है, वन नाइन्टी सिक्स जो कि फोर्टीन का स्क्वायर होता है, फोर्टीन का स्क्वायर। अब ये सिक्सटीन दिया गया है जो कि फोर का स्क्वायर हो गया, फिर वन सिक्सटी नाइन जो कि थर्टीन का स्क्वायर होता है। ओके, नेक्स्ट टर्म आपका गायब है, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कितना कितने का गैप हो रहा है, तो दो के बाद चार का स्क्वायर, फिर चार के बाद क्या होगा, तो सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो सिक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू थर्टी सिक्स होगा। फिर इसका अगला टर्म सिक्स एट का स्क्वायर हो जाएगा, तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होगा, मतलब यहाँ पर मैचिंग आ रही है। तो यहाँ पर जो मिसिंग टर्म है वह थर्टी सिक्स होगा, तो सेवन का सी उत्तर हो जाएगा। अब आपका आठवां दिया गया है, जिस प्रकार अनाज का संबंध भंडार गृह से है उसी प्रकार जल का संबंध किससे होगा। तो अनाज का जो संरक्षण, संलयन और रखरखाव किया जाता है वह कहाँ किया जाता है, तो भंडार गृह में किया जाता है। तो उसी प्रकार जल का संरक्षण कहाँ करते हैं, तो जल का संरक्षण बांध में किया जाता है। ओके, तो आइए ऑप्शन में ढूंढते हैं, नदी, पानी, बांध, नहर। तो बांध आपको सी में दिया गया है, इसलिए एट का सी उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़िए, नाइन दिया गया कि निम्नलिखित में से असंगत युग्म को छांटना है। कौन सा युग्म इसमें असंगत है यह हमें पता लगाना है। ऑप्शंस दिया गया है जीवन, मृत्यु, विष, अमृत, कपड़े, गहने, लाभ, हानि। यहाँ पर जो युग्म दिया गया हुआ बेमेल का युग्म दिया गया है। तो यहाँ पर जो बेमेल का युग्म है जैसे कि जीवन, मृत्यु ये आपस में बेमेल हैं, विष, अमृत ये भी बेमेल हैं, लाभ, हानि ये भी बेमेल हैं, लेकिन कपड़े, गहने ये आपस में मेल वाले शब्द हैं। ओके, क्योंकि दोनों जो है हमारी सुंदरता को बढ़ाता है। तो यहाँ पर जो बेमेल हो गया और संगत युग्म हो गया वह नाइन का सी हो जाएगा। दसवां प्रश्न दिया गया है कि देवेश ने नवनीत से कहा कि वह लड़का जो हॉकी खेल रहा है वह मेरे पिता की पत्नी की बेटी के दो भाइयों से छोटा है। तो हॉकी खेलने वाला लड़का देवेश से किस प्रकार संबंधित है, यह संबंध आपको बताना है। ओके, तो यह प्रश्न मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यह क्वेश्चन मैं आपसे आज करता हूँ, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही सही रिप्लाई दे पाते हैं। तो चलिए उसके ऑप्शंस को देख लीजिए। ऑप्शन दिया गया आपका भांजा, बी भतीजा, सी भाई और डी साला। ओके, तो आपको उत्तर बताना है टेंथ का। तो टेंथ का क्या होगा ये आप बताओगे, मैं इंतजार करूंगा आपके रिप्लाई का। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इलेवन दिया गया कि संख्याओं का वह जोड़ा जो अन्य से भिन्न है, तो कैसे भिन्न है यह आपको बताना है। यहाँ पर आपको ए दिया गया है टू हंड्रेड और एट का पेयर, बी दिया गया वन फोर्टी फोर और सिक्स का पेयर, सी दिया गया वन थर्टी वन और इलेवन का पेयर, डी दिया गया है वन ट्वेंटी वन और ट्वेल्व का पेयर। तो यहाँ पर इन पेयर में से कौन सा भिन्न है यह बताना है। ओके, तो जैसे कि यहाँ पर देखिए टू हंड्रेड को यदि हम एट से डिवाइड करें तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, बिल्कुल होगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स में।
अब आपको 144 दिया गया, उसको 6 से डिवाइड करते हैं तो हो जाता है, हाँ यह डिवाइड हो जाता है। कितने टाइम्स में? तो 19 टाइम्स में। फिर देखिए 1331 जो कि पूर्णतया डिवाइड हो जाता है 11 से, कितने टाइम्स में? तो 121 टाइम्स में। लेकिन 121 12 से डिवाइड नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें आपका शेषफल बच जाता है, तो पूर्णतया विभाजित नहीं हुआ, तो इसलिए क्या होगा, यह भिन्न हो जाएगा। यहाँ पर जो कॉमन रूल अप्लाई किया गया वह डिवीजन का किया गया है, जो कि एक दूसरे को भिन्न करता है। ओके, तो 11 का डी उत्तर हो जाएगा। 12 प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से शब्दकोश के लिए दिए गए क्रम के अनुसार लिखे। तो शब्दकोश में कैसे आते हैं, यहाँ पर सारे एस वाले दिए गए हैं, तो पहले एस एस लिख दीजिए, एस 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 एस। फिर उसके बाद कौन सा आएगा, तो यहाँ पर सारे टी के हैं तो टी आ गए, ठीक है, टी आ गए। इसके बाद देखिए क्या आएगा आपका, तो यहाँ पर आई आई वाले हैं तो फिर S T I S T I S T I सब में आ गए। क्योंकि हम लोग जो डिक्शनरी में ढूंढते हैं वर्ड को वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ढूंढते हैं। इसके बाद देख लीजिए अंतर यहाँ से आना शुरू हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले क्या आता है, यहाँ पर ऑप्शन है आपके पास एल एन एफ और एन। तो पहले क्या आएगा, पहले आपको एफ आएगा, तो आपका आ गया S T I F L E, यह आपको पहला आ गया, तो आपका बी प्रथम स्थान पे है। उसके बाद कौन सा आएगा, तो उसके बाद आपको आएगा S T I L T, L उसके बाद आता है, तो S T I L T आपको ए में दिया गया है, तो बी के बाद ए आ गया। फिर उसके बाद देखिए आपको दो दिया गया है जिसमें कि दोनों में एन का प्रयोग किया गया है, तो चलिए दोनों में एन लिख देते हैं। अब यहाँ पर एन के बाद डिफरेंस दिया गया है, एक में जी दिया गया है, एक में के दिया गया है। तो पहले कौन आता है, जी वाला आता है, तो यह वर्ड क्या हो जाएगा आपका, यह वर्ड आपका S T I N G Y हो जाएगा, तो जो कि आपको डी में दिया गया, इसका मतलब यह आपको फोर्थ पोजीशन पे चला आएगा, ठीक है। तो ए बी डी और सी, तो हमारा जो क्रम बना वह क्या बना, तो क्रम बना बी ए डी सी का, इसलिए ट्वेल्व का उत्तर सी हो जाएगा। थर्टीन दिया गया कि कौन सी संख्या श्रृंखला को पूरी करेगी। ऑप्शंस दिए गए हैं 11, 13, 17, 19, 23, 25 और इसका क्रम क्या होगा यह आपको बताना है। तो आइए इसको बताते हैं। चलिए 11 से 13 गए, कितने का अंतर हुआ, प्लस टू का अंतर हुआ। फिर 13 से आप 17 गए, कितने का अंतर हो गया, प्लस फोर का अंतर हो गया। 17 से 19 गए, प्लस टू, या आपको प्लस फोर, मतलब प्लस टू प्लस फोर का अंतर चल रहा है। तो 25 में कितने जुड़ेंगे, तो 4 जुड़ेंगे, तो 25 में 4 जुड़ेंगे कितना आएगा, 29 चला आएगा। तो 29 आपको सी में दिया गया, इसलिए 13 का सी उत्तर हो जाएगा।
फोर्टीन आपको दिया गया कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर शब्द का चयन करना है, समूह का चयन करना है, तो चयन कीजिए। तो इसमें क्या करना होता है कि आपको पोजीशंस याद रखने होते हैं, जैसे कि ए का पोजीशन वन है, बी का पोजीशन टू है, जेड का पोजीशन ट्वेंटी सिक्स है। तो इन पोजीशन को यदि हम याद रखते हैं तो ये प्रश्न आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। तो यहाँ पर जे और क्यू का संबंध, तो जे जो आता है वह आपको टेंथ पोजीशन पे आता है, क्यू आपको आता है कौन से पोजीशन पे, तो क्यू आपको आता है सेवनटीन पोजीशन पे। दोनों के बीच अंतर क्या हो गया, तो अंतर सात का हो गया। तो इन प्रश्नों में हम उसको ढूंढेंगे जिसमें कि सात का अंतर होगा। तो सात का अंतर यहाँ पर आपको बी और आई का दिया गया है। बी जो होता है वह आपको सेकेंड पोजीशन पे होता है और आई जो होता है वह आपको नाइन्थ पोजीशन पे होता है। तो नाइन में यदि टू सब्ट्रैक्ट करें तो कितना आता है हमें, तो हमें सात आता है। मतलब ये जो अंतर है सेवन का वह आपको सी कंडीशन पूरा कर रहा है। कौन पूरा कर रहा है, सी कंडीशन पूरा कर रहा है। तो फोर्टीन का क्या हो जाएगा, तो फोर्टीन का सी उत्तर हो जाएगा। ओके, अब आपका अगला क्वेश्चन है फिफ्टीन की सुनीता उत्तर पूर्व की ओर सिक्स किलोमीटर चलती है। तो यह प्रश्न आपको दूरी से आ गई। तो इसमें क्या लीजिए कि एक बार डिनोशन ले लीजिए, north south east west. Okay, प्रश्न में कह रहा है कि सुनीता उत्तर पूर्व की दिशा में सिक्स किलोमीटर चलती है। यदि हम मानते हैं सुनीता यहाँ है तो वह उत्तर पूर्व दिशा में कहाँ कितनी गई, तो सिक्स किलोमीटर गई। कितना, सिक्स किलोमीटर गई उत्तर पूर्व दिशा में, क्योंकि उत्तर पूर्व आपका ये हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, अब चलिए आगे कह रहा है कि फिर वह वहां से पश्चिम की ओर नाइन किलोमीटर जाती है। अब यदि यहाँ पर यह सिक्स किलोमीटर पर आई तो यहाँ से यह नाइन किलोमीटर पश्चिम की ओर, पश्चिम आपका इस तरफ होता है तो पश्चिम आपका इस तरफ है, तो नाइन किलोमीटर यह इस तरफ गई। ठीक है, कितना यह नाइन किलोमीटर। फिर वहां जाने के बाद वह वहां से दक्षिण पश्चिम, तो दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट आपका ये हो गया, साउथ वेस्ट में वह सिक्स किलोमीटर जाती है। चलिए सिक्स किलोमीटर ले आए इसको वापस। अब फिर कहता है कि फिर वह जो है अंत में पूर्व की ओर मुड़, तो पूर्व हमारा किधर है, इस तरफ है पूर्व, तो पूर्व की ओर मुड़ कितनी चली, तो तीन किलोमीटर चली, तो कितनी चली, तो तीन किलोमीटर चली। अब प्रश्न में कहता है कि वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, तो यहाँ पर देख लीजिए आप, यह ये दूरी क्या था, तो ये आपका नाइन था, तो नाइन में से थ्री सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, nine minus three equals to six, तो सिक्स किलोमीटर हो जाएगा। तो सिक्स किलोमीटर यहाँ पर आपको बी में दिया गया है, इसलिए उत्तर फिफ्टीन का बी हो जाएगा। अब आपको सिक्सटीन प्रश्न कह रहा है कि यहाँ पर दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं और उसके दो निष्कर्ष दिए गए हैं, तो इनमें कौन सा सत्य है यह आपको बताना है। तो सर्वप्रथम क्या करते हैं कि वक्तव्य को जान लेते हैं। तो वक्तव्य दिया गया है आपका कि कुछ थैले जो हैं वह जेबें हैं, मतलब यदि आपका यह थैला है तो इसमें कुछ जेबें हैं, ठीक है, तो इसमें कुछ जेबें कर देते हैं। और फिर सेकंड कह रहा है कि कोई भी जेब थैला नहीं है, जितने भी अगर ये जेब हैं तो यह थैला नहीं है। इसका मतलब है कि आपस में कुछ कॉमन तो हुए ना, तो यहाँ जो कॉमन हो रहा है वह आपका थैला और जेब हो रहा है, यह पार्ट कॉमन हो गया।
तो आइए अब इसके निष्कर्ष को पढ़ते हैं। निष्कर्ष इसका दिया गया कि पहला कि कुछ थैले थैलियां नहीं हैं, तो बिल्कुल सही निष्कर्ष है। कुछ थैले जो हैं वह जेब नहीं है, यहाँ पर थैलियों की बात नहीं की गई है, तो यह निष्कर्ष सत्य है। फिर सेकंड दिया गया है कि कुछ जेबें थैले हैं, बिल्कुल, क्योंकि कुछ पोर्शन यहाँ पर कॉमन है दोनों में, तो जो कॉमन है वह आपका थैले हैं। तो यहाँ पर पहला एवं दूसरा दोनों निष्कर्ष सत्य दिया गया है। तो आइए ढूंढते हैं कहाँ पर दिया गया दोनों निष्कर्ष सत्य। तो दोनों निष्कर्ष सत्य आपको यहाँ पर सी में दिया गया है, इसलिए 16 का सी उत्तर हो जाएगा। अब आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न 17 दिया गया है कि निम्नलिखित में से लुप्त पदों को ढूंढना है। ओके, तो आइए लुप्त पद को ढूंढिए। यहाँ पर आपको दिया गया है three F six G eleven I eighteen L. अगला पद क्या होगा यह आपको पता लगाना है। तो थ्री से सिक्स, तो यहाँ पर क्या हो गया, प्लस थ्री का गैप हो गया, ठीक है। फिर चलिए नेक्स्ट चलते हैं, सिक्स से इलेवन, यहाँ भी आपको प्लस फाइव, मतलब है कि three plus two equals to five, यहाँ पर नेक्स्ट टर्म जो होगा five plus two equals to seven का गैप होगा। तो इलेवन से एट कितने में आया, तो सेवन में आया। ओके, फिर यदि seven plus two equals to nine हो जाएगा तो एटीन प्लस नाइन कीजिए कितना आता है, तो एटीन प्लस नाइन आपको ट्वेंटी सेवन आता है। मतलब अगला टर्म जो होगा वह ट्वेंटी सेवन से रिलेटेड है। तो आप यहाँ भी ढूंढ सकते हैं कि ट्वेंटी सेवन किस में दिया गया, तो आपको यहाँ पर सी में दिया गया है। और यदि आप बात करें कि जो अल्फाबेट्स दिए गए हैं उसके अनुसार, तो एफ जी इनके बीच कितने का डिफरेंस है, तो टू का डिफरेंस है। फिर जी आई इनके बीच कितने का डिफरेंस है, तो इनके बीच आपको टू का डिफरेंस है। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट टर्म जो आपका दिया गया है आई से एल, तो आई से एल के बीच कितना, प्लस थ्री, तो प्लस थ्री कर लीजिए। और एल से प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, तो एल से प्लस थ्री करने के बाद L M N O P आता है। तो क्या आ गया आपका फाइनल, तो ट्वेंटी सेवन पी आ गया। तो ट्वेंटी सेवन पी आपको यहाँ पर सी में दिया गया है, इसलिए सेवनटीन का सी उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एटीन दिया गया है कि खाली स्थान में कौन सी संख्या आएगी यह आपको बताना है। तो यह आपका खाली स्थान दिया गया है। तो इस प्रश्न को कैसे करते हैं, तो इस प्रश्न को दो टाइप्स में देखते हैं, या तो रो या फिर कॉलम। ओके, रिलेशन ढूंढना है हमको रो एवं कॉलम में। तो आइए इस रिलेशन को कर लेते हैं। तो चलिए नीचे से शुरू करते हैं। तो नीचे वाले रिलेशन में देखिए क्या दिया गया कि 11 into one, eleven into one plus four equals to क्या होगा, तो 15 हो जाएगा, होता है ना। फिर next term seven into three plus three equals to क्या हो जाएगा, तो सेवन थ्री जा twenty one plus three equals to twenty four आ रहा है, आ रहा है, मैच कर रहा है। नेक्स्ट टर्म इसी प्रकार five into two, five into two plus nine equals to क्या हो गया, नाइनटीन हो गया। तो हमारा जो यह टर्म है वह आ जाएगा इस प्रकार से। तो थ्री इंटू फोर तो क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया, प्लस फाइव इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, तो twelve plus five equals to seventeen होता है। तो आपका जो उत्तर है वो आपका सेवनटीन हो जाएगा। तो सेवनटीन यहाँ पर देखिए ए में दिया गया है, इसलिए एटीन का ए उत्तर हो जाएगा। नाइनटीन आपको दिया गया है, यदि A equals to one, B equals to two, C equals to three है तो इस इक्वेशन को सॉल्व करके बताना है कि ए बी सी डी में क्या होगा। तो सॉल्व कीजिए, इक्वेशन सॉल्व करते हुए क्या आएगा आपको, तो यहाँ पर सबसे पहले भाग का क्रिया होगा, तो टू इंटू थ्री प्लस क्या हो जाएगा टू माइनस फाइव। अब आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, six plus two equals to क्या हो गया, तो एट हो गया, eight minus five equals to three, तो थ्री इक्वल्स टू क्या है, तो थ्री इक्वल्स टू सी दिया गया है, तो नाइनटीन का ए उत्तर हो जाएगा, ए में आपको सी दिया गया है। ओके, तो नाइनटीन का ए उत्तर हो गया। अब देखिए ट्वेंटी प्रश्न दिया गया कि सिक्स दोस्त हैं, छह दोस्त हैं, जिसमें कि A B C D E और एफ जो कि हेक्सागोनल मेज पर बैठे हुए हैं और एक दूसरे की तरफ करके खेल रहे हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है कि पोजीशन ढूंढनी है किसकी, बी की। तो आइए ढूंढ लेते हैं। तो आइए सर्वप्रथम क्या करते हैं, एक हेक्सागोनल बना लेते हैं। यह आपका हेक्सागोनल हो गया, षटकोण। अब प्रश्न में आपको कह रहा है कि एफ जो है वह ए के बिल्कुल विपरीत बैठा हुआ है। यदि यहां पर हमने एफ को बैठा दिया तो इसके विपरीत क्या होगा, ए यहां पर आ जाएगा। और बी के ठीक दाईं ओर बैठा हुआ है। यदि एफ इस तरफ सर करके बैठा हुआ है तो उसका लेफ्ट राइट क्या होगा, तो यह इसका लेफ्ट हो जाएगा, यह इसका राइट हो जाएगा। हो गया। तो राइट साइड कौन बैठा हुआ, तो राइट साइड बी बैठा हुआ है, एफ के ठीक राइट साइड बी बैठा हुआ है। तो यहां पर आप बी को बैठा दीजिए, ये बी हो गया। फिर प्रश्न में कह रहा है डी जो है वह ए और बी के बीच में बैठा हुआ है, डी, तो ए और बी के बीच में आप यहां पर डी को बैठा दीजिए, तो यह बीच का पार्ट हो गया और ए और बी के बीच में आ गया डी। ठीक है, और प्रश्न में कह रहा है कि और सी के बिल्कुल विपरीत बैठा हुआ है, सी के बिल्कुल विपरीत बैठा हुआ है, बैठ गया सी। तो बताइए बी के विपरीत कौन बैठा हुआ है। तो इन प्रश्न में देखिए कौन कौन से आगे, यहां पर आपको ए बी सी डी और एफ आगे, बचा कौन भाई, तो बचा ई। तो ई जो है वह बी के विपरीत बैठा हुआ है। तो यहां पर उत्तर क्या हो जाएगा, तो उत्तर आपका बी हो जाएगा, जो कि ई है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आपको 21 दिया गया है जिसमें कि चार पासाएं दी गई हैं और इन पासा से आपको ई के विपरीत फलक पे कौन होगा यह हमें बताना है। तो यहां पर हमें क्या करना है, तो यहां पर हमें ई के विपरीत कौन होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। तो जब भी इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो सर्वप्रथम क्या करते हैं कि हम कॉमन पार्ट्स को लिख लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आपको तीन जगह दिखा दिया गया है एफ एफ एफ, तो एफ का कॉमन पार्ट ले लीजिए, एफ आ गया और एफ के कॉमन पार्ट के बाद हम इसे क्लॉकवाइज घूमेंगे तो फिर आएगा आपका बी, फिर आएगा आपका सी, फिर यहाँ पर एफ आ गया तो एफ के बाद फिर आपका बी आएगा, फिर आपका डी आएगा और फिर आपको थर्ड वाले में देखिए एफ के बाद ई दिया गया तो एफ के बाद ई आ गया और ई के बाद डी आ गया। देखिए यहाँ पर कॉमन मैच हुए, ये आपस में कॉमन हो गए, ये आपस में कॉमन हो गए। इसका मतलब है बी जो है वह ई के पीछे है और सी जो है डी के पीछे है।
ओके, तो हमें क्या निकालना था कि ई फलक के पीछे कौन है, तो ई फलक के पीछे हमारा बी होगा। तो यहाँ पर देखिए बी कहाँ दिया गया, तो बी आपको बी में दिया गया है, इसलिए उत्तर आपका बी हो जाएगा। तो जब भी इस प्रकार के प्रश्न हो और कॉमन पार्ट्स दिया गया हो, कॉमन फलक दिया गया हो, तो फिर हम कॉमन फलक को लिखकर हम क्या करते हैं कि क्लॉकवाइज घूम जाते हैं और हमें वह फलक मिल जाता है जो कि विपरीत होता है। ठीक है, समझ गए। 22 दिया गया कि निम्नलिखित आरेख में छायांकित भाग क्या प्रदर्शित करता है। ये जो छायांकित भाग है यह क्या प्रदर्शित करता है यह आपको बताना है। यदि त्रिभुज गरीब को व्यक्त करता है, यह हो गया गरीब, और जो वृत्ताकार पथ है वह फैमिली परिवार को व्यक्त करता है और वर्ग जो है वह अमीर को व्यक्त करता है। अब यहाँ पर ये जो छायांकित पार्ट है ये आप देख सकते हैं, ये जो इतना पार्ट रहा आपका, ये ऐसे, ये ऐसे और ये गोलाकार, ठीक है। तो ये पार्ट क्या है, तो जैसा कि आपका जो वृत्त है वह आपको फैमिली को दिखाया और त्रिभुज किसको दिखाया, तो गरीब को दिखाया, मतलब गरीब फैमिली। ओके, तो यहाँ पर गरीब फैमिली, गरीब परिवार डी में दिया गया है, तो 22 का डी उत्तर हो जाएगा। तो बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट्स लगे होते हैं, आप इसको सॉल्व करें। अब आपको 23 दिया गया है कि ये उत्तर आकृति किसमें निहित है यह आपको बताना है। तो सिंपल सिंपल चीजें हैं, ये उत्तराकृति ढूंढनी है तो आप ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर आने के बाद ये इस तरफ नहीं गया इसलिए इसमें नहीं होगा। यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर गया है, फिर ये यहाँ, ठीक है, फिर ये यहाँ, फिर ये यहाँ नहीं आ रहा है, तो ये आपका यहाँ पर गलत हो गया, ये तो पूर्ण पूर्ण गलत हो रहा है। और यह उत्तराकृति आपको इस प्रकार से यहाँ आई, ये यहाँ आई, ठीक है, ये इस प्रकार से, फिर ये ऐसे, तो यहाँ पर आपको डी में मैच हो रहा है, तो ट्वेंटी थर्ड का डी हो जाएगा। तो कुछ प्रश्न बहुत ही ईजी होते हैं, आप इसे आसानी से कर लोगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 24 दिया गया है कि निम्नलिखित में कितने वर्ग हैं यह आपको बताने हैं। तो आपको वर्ग ढूंढिए, एक वर्ग आपका ये हो गया, दूसरा वर्ग आपका ये हो गया, तीसरा वर्ग आपका ये हो गया, चौथा वर्ग आपका यहाँ पर ये कॉमन में आ गया और पांचवा वर्ग आपका यहाँ पर कॉमन में ये आ गया। उसके बाद यहाँ पर कोई वर्ग नहीं है, तो कुल कितने वर्ग हो गए, तो कुल यहाँ पर 5 वर्ग हो गए, तो 25 का सी उत्तर हो जाएगा। ओके, अब आपको 25 दिया गया है कि इनमें से कौन सी आकृति इस प्रश्न आकृति को पूरा करेगा, तो आइए इस आकृति को बना लीजिए। तो यह आकृति कैसे बनेगा ये आप देख लीजिए। तो यहाँ पर कुछ ये इस प्रकार से यहाँ जुड़ेंगे, ये यहाँ जुड़ेंगे, ठीक है, ये यहाँ पर जुड़ेंगे। तो ये आकृति आपको ढूंढनी है, ऐसी ऐसी ऐसी, और ये आकृति आपको ढूंढनी है। तो ये नहीं है, ये आपका बी में दिया गया है, इसलिए 25 का बी हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से आज के इस वीडियोस में 25 में से 24 क्वेश्चन मैंने किए और एक क्वेश्चन आपसे अराइज किया गया है, तो उसका उत्तर देना बिल्कुल ना भूलें। मुझे इंतजार रहेगा उसके जवाब का। ओके, तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
जिस प्रकार से आप सभी को ये वीडियोस मिलती है तो आप सभी को खुशी प्रदान होती है। सिमिलरली उसी प्रकार हमें भी तब खुशी मिलती है जब आप हमें रिव्यू करते हैं। कहाँ करते हैं? तो हमारे Facebook page पर आकर। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ बच्चों ने रिव्यू किया है। टोटल 4.6 रिव्यूज हैं अभी। तो आप भी आइए एवं रिव्यू कीजिए और जो भी हमारे बारे में राय है वो राय आप लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं यहाँ पर, तो मुझे बहुत ही खुशी मिलेगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग रिव्यू जरूर कीजिएगा।
वीडियो अच्छी लगी तो सर्वप्रथम आप पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एवं जितना अत्यधिक हो सके इसे अपने दोस्तों के बीच, अपने कलीग्स के बीच, जो भी गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करते हैं उनके बीच शेयर जरूर करें।